सबसे पहले एक computer होता क्या है? computer अगर आप देखें तो ये शब्द ही आपको सब बता देता है। बस यहाँ तक लिखता हूँ मैं। ये आया है कंप्यूटिंग से, ई आर बाद में लगा दिया जाए, है ना, वैसे ई यहाँ लगा दिया जाए, आर बाद में लगा दिया जाए, क्यों? तो कंप्यूट जो हो गया, यही शब्द बताता है कि शुरुआती दौर में computer बनाया गया था, क्योंकि कैलकुलेटर वगैरह तो थे, लेकिन computer या कंप्यूट इसलिए बनाया गया था ताकि हम बहुत सारे कंप्यूटेशन एक साथ कर सकें, एक साथ कर सकें और जल्दी तरीके से कर सकें। पहला जो computer बना था चार्ल्स बैबेज साहब ने बनाया था, आपको याद होगा, दो बहुत बड़ी एक रूम में बनाया था उन्होंने, और खूब ज़बरदस्त उससे हीट निकलती थी और बहुत छोटा सा उसने एडिशन या सब्ट्रैक्शन इस तरीके से कोई काम किया था। तो computer सिस्टम एक ऐसी मशीन है जिसमें आप इलेक्ट्रॉनिक्स देखेंगे, वायरिंग देखेंगे, बहुत तमाम चीज़ें इसमें देखते हैं। उसका मेन काम ये है कि पहले तो वो अर्थमेटिक और लॉजिक ऑपरेशन करे, यानी अगर आप उसको बोले टू प्लस थ्री करना, ये बहुत बेसिक बता रहा हूँ मैं, इतना ऐसा नहीं इससे बहुत हाई एंड पे computer काम करता है, केवल समझदारी के लिए बता रहा हूँ कि टू प्लस थ्री दे तो फाइव दे आपको। और दूसरा ये है कि इस फाइव को स्टोर भी कर ले, यानी स्टोर कर ले और कब जब हम इसको वापस मांगे तो हमको पाँच दे भी दे। तो computer सिस्टम का मतलब ये होता है एक ऐसी मशीन जिस तरीके से आप अपने ऑपरेशन कराना चाहते हैं। अर्थमेटिक तो मैंने ये बता दिया, लॉजिकल मतलब ये होता है ए एंड बी, ए और बी, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, यहाँ बात करना भी बहुत समय ले लेगा वो। और आपकी चीज़ों को वो स्टोर भी करे, अपने डेटा को स्टोर करे और निकाले। तो इसके तीन मेन पार्ट होंगे, computer के तीन मेन पार्ट होंगे जो आप यहाँ पर भी देख रहे हैं। सबसे जो की पार्ट होता है वो तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, जिसको हम सीपीयू कहते हैं, जो डब्बा देख रहे हैं आप। पहले हम समझते थे, जब हम समझ रहे थे computer को, तो हमें लगता था ये डब्बा है computer, है ना। ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट अगर आप देखें तो इसमें एक बहुत छोटा सा एक पार्ट होगा, मदरबोर्ड पे लगा होगा, वो होगा प्रोसेसर, है ना। वो जो प्रोसेसर होगा वही प्रोसेसिंग वाला काम करता है, लेकिन ये अकेले कुछ नहीं कर सकता। जैसे कि इंसान अकेले कुछ नहीं कर सकता, अगर दूध उसको चाहिए तो उसको दूध वाले के पास जाना पड़ेगा, वहां से दूध आएगा। अगर उसे चीनी चाहिए तो गन्ने का किसान जब चीनी चीनी पैदा करेगा वहां से मिलेगा। तो ये प्रोसेसिंग या प्रोसेसर तो मेन होता ही होता है, इसके साथ बहुत सारी चीज़ें लगती हैं। तो सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होते हो यूनिट मतलब ये एक ऐसी यूनिट है जहां पर सारे कंप्यूटेशन हो रहे हैं। अब आप कोई जैसे टू प्लस थ्री में टू देना है, थ्री देना है, प्लस देना है, ये तीन चीज़ें देनी है आपको। ये कैसे देंगे आप? कीबोर्ड से देंगे, या कोई और भी डिवाइस हो सकता है, है ना। अभी आगे बात करेंगे, बहुत सारी इनपुट डिवाइसेस हो सकती हैं। फिलहाल के लिए आप ये मान लीजिए कि हमको इनपुट देना है, यानी ये दो और तीन देना है। जब हम ये देना चाहेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसे हम इनपुट यूनिट कहेंगे। इनपुट मतलब आपको देना है कुछ, you want to enter it. अब आपने टू प्लस थ्री यहाँ पर गया, computer ने पाँच निकाल दिया। अब आपको कैसे पता चलेगा कि इसका रिजल्ट फाइव आया? तो इसका रिजल्ट फाइव यहाँ दिखना चाहिए, आउटपुट में दिखना चाहिए। तो इसके लिए आपके आउटपुट यूनिट है, है ना। पहले सीआरटी मॉनिटर हुआ करते थे, कैथोड रे ट्यूब, फिर एलसीडी, फिर एलईडी, तमाम तरीके की चीज़ें आ गई हैं। तो डेस्कटॉप computer का मतलब होता है, जैसे अगर आपकी ये मेज़ है, मेरी ड्राइंग बहुत ही माशाल्लाह है तो थोड़ा समझिएगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। ये टेबल टॉप है ना, ऐसे बनाता हूँ, ये टेबल टॉप है, यहाँ पर आपका computer रखा हुआ है। तो इसी ये जो आपका डेस्क है, जो आपकी मेज़ है, इसके टॉप पे रखा हुआ है, इसीलिए इसको डेस्कटॉप कहते थे। डेस्कटॉप यहीं से शुरू हुआ है। जैसे अगर आप देखेंगे कि लैपटॉप जैसे जो शब्द बना है वो कैसे हुआ है, जब आप बैठेंगे तो आपको जो लैप होगी, मतलब आपकी गोद में रखा जाता है, वो नॉर्मली गोद गोद पे रख के काम करते हैं, इसलिए उसका नाम लैपटॉप पड़ गया, ऐसे हुआ है। तो एक डेस्कटॉप computer में आप देखेंगे तो जैसे मैंने आपको बताया कि तीनों अलग अलग डिवाइसेस होते हैं। डेस्कटॉप computer में आपका कीबोर्ड अलग होगा, यानी इनपुट डिवाइस, एक बॉक्स होगा जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, रैम है, इन सब के बारे में बात करेंगे, फिलहाल बता रहा हूँ। रैम होता है, पावर यूनिट होती है क्योंकि पावर भी देना होता है इसको। इस तरीके से आपका प्रोसेसर होगा, प्रोसेसर फिर एक मदरबोर्ड में होगा, तमाम चीज़ें होती हैं इसमें। तो इसको हम सिर्फ सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहेंगे। फिर इसका रिजल्ट दिखाने के लिए मॉनिटर होगा, यानी कि ये तीनों चीज़ें अलग अलग होंगी। जैसे आप यहाँ भी देख रहे हैं, ये मॉनिटर है, ये कीबोर्ड है, ये आपका computer यूनिट है, है ना। बैक में ये जो आपका यूएसबी, ये अलग अलग पोर्ट्स होते हैं बैक में, इसके आगे भी होते हैं पोर्ट, तो अलग अलग डिज़ाइन होता है सीपीयू। अच्छा, जो इसका साइज़ है ना, इसको हम फॉर्म फैक्टर कहते हैं। क्या कहते हैं? Form factor. अगर इसको मैं छोटा बना दूं, मान लीजिए ये जो डब्बा है वो इतना ही होता, केवल इतना ही होता, तो इसका फॉर्म फैक्टर कम होता। तो आप डेटा देते हैं, रॉ डेटा देते हैं, कुछ इंस्ट्रक्शन देते हैं। इंस्ट्रक्शन मतलब ये हो गया कि ये टू प्लस थ्री कैसे कर रहा है अपने आप। जब फाइव प्लस सिक्स करेंगे तब भी आपको ये ग्यारह देगा। तो ये फाइव प्लस सिक्स का आपने प्रोग्राम लिखा हुआ है, बाकायदा एक इंस्ट्रक्शन दी है। तो जब आप इंस्ट्रक्शन देंगे, सीपीयू इस पर काम करेंगे, क्योंकि इंस्ट्रक्शन वो चाहे सी लैंग्वेज में आप दे रहे हैं, सी प्लस प्लस में दे रहे हैं, पाइथन में दे रहे हैं, तमाम तरीके की लैंग्वेज है, बहुत वैरायटी लैंग्वेज है। तो जो आप इनपुट दे रहे हैं, प्रोसेसिंग यूनिट उस इनपुट जिस भी प्रोग्राम में दे रहे हैं वो एक प्रोग्राम होगा, एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होगी। इंस्ट्रक्शन में लिखा होगा, जैसे मैं आपका एक छोटा सा सी का प्रोग्राम बताता हूँ, तो उसमें लिखा होगा जैसे सी या सी प्लस प्लस का देख लेते हैं, सी आउट ऐसे करके एक लाइन होगी। ये प्रोग्राम, ये अंदर का प्रोग्राम दिखा रहा हूँ आपको। इसमें इस तरीके से होगा कि भाई एंटर, एंटर नंबर, तो दो नंबर एंटर करेंगे, वो सी इन में ले लेंगे हम, ठीक है। और उसके बाद सीधा यहाँ पर होगा C equals A plus B, यहाँ पर ए में ले लीजिए, बी में ले लीजिए, और फिर सी आउट कर दीजिए।
सी को। तो ये एक प्रोग्राम दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये इस, ये आपको ध्यान नहीं देना है, ये केवल इसलिए बता रहा हूँ कि अंदर क्या लिखा है आपने, क्या कोडिंग की है और उस हिसाब से ये चीज़ चल रही है। ओके, तो सीपीयू को हम फर्दर डिवाइड करेंगे। अब ये इस डब्बे के बारे में बात कर रहे हैं। अच्छा, ये जो डब्बा है यही आपके लैपटॉप पे जो, जो लैब पे आप रखते हैं ना वो हो जाता है। इसी तरीके से आप जब मोबाइल देखते हैं तो उसमें भी एक कंट्रोल यूनिट है, मतलब एक सीपीयू है। तो सीपीयू को अगर आप डिवाइड करें तो सबसे सीपीयू को डिवाइड करेंगे तो एक कंट्रोल यूनिट होता है इसमें, एक एएलयू होता है जिसमें ए अर्थमेटिक लॉगरिथमिक यूनिट और एक मेमोरी यूनिट होती है, है ना। जैसे इसको समझने की सबसे अच्छा तरीका है कि हम इसको रियल लाइफ एग्जांपल से समझें। जैसे कि एक रिसेप्शनिस्ट है और एक मैनेजर है, है ना। रिसेप्शनिस्ट का काम क्या होता है? रिसेप्शन, जैसे अगर आप किसी जगह जाते हैं तो यहाँ एक रिसेप्शनिस्ट बैठी होगी, वो आपको जानकारी देगी, वो सारी आपकी इन्फॉर्मेशन लेगी, और एक मैनेजर साहब होंगे, वो सारे लोगों को मैनेज कर रहे हैं। तो कंट्रोल यूनिट का काम है कि भाई ऑपरेशन ठीक से हो, सही तरीके से हो, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, क्या चीज़ आ रही है, एक स्टॉक वगैरह सब, ये सब रिसेप्शन और मैनेजर ये कर सकते हैं, है ना। ये क्या करते हैं, हर एक इंस्ट्रक्शन को लेते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस बताए, है ना, वो लेंगे और फिर उसके बाद ये कोऑर्डिनेट करेंगे कि ये इंस्ट्रक्शन कहाँ जाना है, किसके पास जाना है, कब जाना है, कैसे जाना है, कितनी दूर देरी पे रिजल्ट आना चाहिए, वो सारा काम ये करते हैं। अब यहाँ पर आ जाइए, आप एएलयू की बात करते हैं। ये आप मान लीजिए, ये जैसे मैंने बताया, ये रिसेप्शनिस्ट हो गए, मैनेजर हो गए, एएलयू को आप मान सकते हैं कि ये अकाउंटेंट है। अकाउंटेंट का काम क्या है, जैसे हम कह रहे हैं टू प्लस थ्री तो ही कर रहे हैं, टू प्लस थ्री का ही एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, पाँच आएगा। तो ये अकाउंटेंट है। अकाउंटेंट क्या करेगा, ये सारे कंप्यूटेशन के काम करेगा। अच्छा, ये बहुत, बहुत ही, बहुत बेसिक कंप्यूटेशन बता रहा हूँ, बहुत हाई एंड कंप्यूटिंग होती है, ध्यान रखिएगा। जैसे आप गेम्स वगैरह देखते हैं या जितनी भी आप चीज़ें देखते हैं जो आराम से हो जाती है ना, जो चीज़ सबसे आसान है वो सबसे बड़ा लॉजिक उसके पीछे लगा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। मैथमेटिकल, लॉजिकल सारे ये कैलकुलेशन करता है। अब आ गई आप मेमोरी पे, तो मेमोरी क्या है, ये आपका स्टोर मैनेजर है। स्टोर का भी एक आदमी होगा ना, एक स्टोर ऑफिसर होगा। तो स्टोर मैनेजर जो मेमोरी वाला काम करता है, एक स्टोर मैनेजर की तरफ समझ लीजिए। तो एक कंपनी में जिस तरीके से लोग होते हैं उसी तरीके से सीपीयू में ये पार्ट होते हैं। ओके, ये आपको जैसे बोलेंगे अरे साहब वो परसों कंसाइनमेंट आया था, ज़रा बताइएगा, निकालिए ज़रा उसको, तो वो निकालेंगे। कोई बोलेगा पेन दीजिए तो ये पेन निकाल के देगा स्टोर से, ऐसी चीज़। अब थोड़ा सा computer को हम कॉम्पैक्ट कर देते हैं, ये बन जाएगा आपका लैपटॉप। लैपटॉप कहाँ रखते हैं इसको आप डेस्कटॉप पर, डेस्कटॉप की तरह रखिए, इसको कहीं भी ले जाइए, इसको फोल्ड करिए कहीं भी ले जाइए। तो यहाँ पर बस अंतर ये है इस डेस्कटॉप और लैपटॉप में कि ये तीनों चीज़ों को आप कंबाइन कर देंगे, ये तीनों कंबाइंड हो जाएंगी। यानी आपका इनपुट यूनिट, आउटपुट यूनिट और जो आपका मेन यूनिट है सीपीयू, ये सारे कंबाइंड हो जाएंगे। अब आप देखिए कि जो इनपुट और आउटपुट होते हैं इनको हम पेरिफेरल भी कहते हैं, क्योंकि देखिए मेन काम तो ये सीपीयू कर रहा है। आप ये तो समझ गए कि मेन काम computer में, लैपटॉप में, मोबाइल में, टैबलेट में मेन काम तो सीपीयू का है। यही असली इसका दिमाग, ब्रेन समझ कह सकते हैं, दिल दिमाग कह सकते हैं इसको। ये बाकी जो चीज़ें हैं ये हेल्पिंग है, क्योंकि आप कीबोर्ड से एंटर करते हैं, आउटपुट पे आप आउटपुट देखते हैं, केवल यही तो है। तो इनको हम पेरिफेरल कहते हैं। इनपुट आउटपुट को, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जो है इनको हम पेरिफेरल कहते हैं। पेरीफेरी, पेरिफेरल मतलब होता है बाउंड्री, पेरीफेरी मतलब होता है बाउंड्री। तो आपका ये सीपीयू है, इसके आसपास जो भी इसके साथ कनेक्ट आप करेंगे अपना काम करने के लिए, इनको हम पेरिफेरल्स कहते हैं। तो इनको कनेक्ट करने के लिए हमारे पास पोर्ट्स होते हैं। तो इसके पीछे जो अलग अलग नाम देख रहे हैं ना, यूएसबी पोर्ट, वीडियो पोर्ट, ऐसे तमाम तरीके, एचडीएमआई पोर्ट। पोर्ट मतलब ये होता है वायर कनेक्ट करने का जो छेद होगा ना, मेल फीमेल, वो किस तरीके से आप प्लग इन कर रहे हैं और उसकी क्या टेक्नोलॉजी है। जैसे यूएसबी अलग टेक्नोलॉजी है, आपका जो पोर्ट लगता है जैसे कैमरा लगाना है इसमें, तो वो अलग टेक्नोलॉजी है, वो कनेक्शन टेक्नोलॉजी है। और उसमें जो डेटा जाता है, जैसे आर एस टू थर्टी टू लगा रहे हैं, आर एस फोर टू टू लगा रहे हैं, यूएसबी लगा रहे हैं, USB two point zero, USB three point zero लगा रहे हैं। तो अलग अलग यहाँ पर पोर्ट होंगे पीछे, जो आप ये पलट, जब ये पलटता है तो यहाँ आप देखते हैं। अब इसको हम देखेंगे एक एक करके, बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं। तो।